उधम सिंग नगर की नानक मत्ता शेत्र में वनविभा की टीम पर हमला करने वाले वन तसकरों में से एक को आज स्थान्य पुलिस ने मुटभेड के दौरान घायल अरोपी को गिरिफतार कर लिया वह इस मामले से जुड़ा एक अन्य आरोपी भी आज हरियाना के फरीदाबाद से गिरिफतार किया गया है 17 अक्टूबर को लकडी तसकरों ने नानक मत्ता के कैथुलिया शेत्र में वन विभा की टीम पर हमला बोला था वन विभा को खैर की लकडी की तसकरी की सूचना मिली थी तसकरों को पकड़ने कई वन विभा की टीम पर हमला हुआ जिसमें एक वन कर्मी खायल हुआ था जिले के वरिश पुलिस अधीक शिक मनिकान मिश ने कहा कि इस मामले के तीन नामजद अभयुक्तों को पहले ही गिरिफतार कर लिया गया था जबकि दू अभयुक्तों की गिरिफतारी आज हुई है सम्मंदित धाराओं में उसी दिन अपराद पंजित रित किया गया और जो वन तसकर थे उनको गिरिफतार करने के लिए लगातार पुलिस लगी रही इस पूरे मुकदमे में पांच नामजद अभयुक्त थी जिसमें की तीन लोगों को पहले गिरिफतार किया जा चुका थ एक अभियुक्त जस्पाल जिस पर पूर में भी कई मुकदमे थे उसकी सूचना पूलिस को प्राप्त होई जो पूल बट्टा थाना चेतर के बर्रा चौकी में कहीं पर है और भागने की तयारी में है पूलिस ने उसकी घेराबंदी की उसने पूलिस पर फायर कर दिया है कि उसकी पर में गोली लगी और आज उसे ने आले के समक्ष प्रस्तित किया जा रहा है तरही शित्र में पिछले कुछ समय में वन तसकरों की सक्रता भड़ी है और वन विभाग के करमचारियों पर हमले की घटनाएं भी एक के बात एक लगतार सामने आई है तो चलिस मु पुर्दम सिंगनगर के हमारे समवादाता राजीव शंकर शुकला से तो राजीव बताएं क्या है ये मुद्दा और पुलीस ने इस मामले में किस तरह से कारवाई की है राजीव कंचन जी मैं आपको बताना चाहूंगा कि इस से पहले जो है ये घटना जो है एक बार और भी घटी हुई थी पिछले सितंबर च्छे तारिक को और उसमें भी जो हमारे बन कर्मियों और बन तसकरों के बीच मुट भेड़ हुई थी जिसमें एक रेंजर से तीन लोग हायल हुए थे और उसमें पुलिस में कारवाई करते हुए जो बारा नामजद हमारे जो उसके आरोपी है उनमें से दो लोग को गिरता आते लिया ये जो घटना है नानक मता चेतर के कैथुलिया गाउं की है जो की पिछले पंदरा सोलह अक्टूबर की रात ती घटना है और इस बन तसकरों और उनके बन कर्मियों के बीच मुड़ेड हुई जिसमें एक बन कर्मी जो घायल हुआ उसमें कारवाई करते हुए इसमें पांच लोग नामजद थे जिसमें पुलिस ने पहले कारवाई करते हुए तीन लोगों को गिरतार कर लिया अभी पिछली कल रात की घ लेर करके और उसे उसने फायरिंग की अपने बचाओं के लिए और मोटसाइकल छोड़ करके बागा जिस पर पुलिस ने उससे पकड़ा अरेश्ट कर लिया और जो एक आखरी उसमें आरोपी था उसको आज सुबह हर्याना के फरीदाबाद छेतर से पुलिस ने गिरतार कर धन्यवाद राजीव तवाम जानकारी साजा करने के लिए